नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख ही रहे हैं कि देश में और खास तौर से उत्तर भारत में मौसम बिगड़ गया है। तबाही आई हुई है, नदियां रौद्र रूप धारण कर चुकी हैं, उनके प्रवाह में लाखों की कारें कागज की नावों की तरह बह निकली हैं। घर टूट रहे हैं, पुल बह रहे हैं, हाईवे नदियों में टूट टूट कर गिर रहे हैं। और शहरों का तो हाल ना पूछिए, बस पानी पानी और पानी। अपार्टमेंट हो, स्कूल हो, बस्ती हो, सेंट्रल विस्ता हो, पौश इलाके हो, सब जगह बारिश के पानी से तबाही है। और हम तक, आप तक सिर्फ वीआईपी इलाकों की ही तस्वीरें और वीडियो ज्यादा देखने को मिल रहे हैं। गरीब इलाकों का पुरसा हाल कौन पूछे। इस सारी तबाही में हमारी सरकार का जो हाथ है, जो जबरदस्त योगदान है, उस पर चर्चा करना बहुत जरूरी है। क्योंकि दरअसल विकास की, जी हाँ, विकास, विकास और विकास की जो अंध नगरी बही है, जो खिलवाड़ हुआ है हमारे आपके पर्यावरण से, उसकी बहुत भारी कीमत यह देश, हम और आप चुका रहे हैं। आइए इस मसले पर हम आपके साथ चर्चा करेंगे आपके अपने पसंदीदा कार्यक्रम खोज खबर में। और इसी के साथ एक अपील कि अगर आपको चाहिए असली और सच्ची खबरें तो दीजिए हमारा साथ। लाइक और शेयर करने के साथ साथ सब्सक्राइब कीजिए newsclick, link comment box में है। आप अगर हमारे साथ हैं तो हमें कोई डर नहीं। झूठी नफरती खबरों के पहाड़ को तोड़ना हमारे लिए कोई नया काम नहीं है। हम बिना रुके बिना झुके इस काम को आपकी मदद के साथ अंजाम तक पहुंचाएंगे। हमने पहले भी किया है, आज भी कर रहे हैं और कल भी करेंगे। आप सब्सक्राइब कीजिए न्यूज़ क्लिक। ये सारे खौफनाक वीडियो जो आप देख रहे हैं, वे दरअसल चीख चीख कर पूछ रहे हैं कि हमारे पहाड़ों के साथ ये जो विकास के नाम पर साजिश रची गई, इसने हमें और आपको क्या दिया? ये जो जाने गई, ये जो जान माल का नुकसान हो रहा है, इसकी जवाबदेही किसकी? खास तौर से इसी क्रम में मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूंगी, हिमालय में जो बनाए जा रहे हैं हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, चारधाम यात्रा, गंगा को सुरंग से निकालने वाला विकास, जिसमें एक बार भी नहीं सोचा गया, जबकि वहां की जनता, पर्यावरण पे काम करने वाले लोग, पत्रकार, एक्टिविस्ट लगातार एक ही सवाल उठा रहे थे कि ये पर्वत, जी हाँ हिमालय, इतना अत्याचार नहीं झेल पाएंगे, ये टूटेंगे, लैंडस्लाइड्स होंगी और हो रही हैं, अनगिनत जाने जा रही हैं। नदी विकराल रूप धारण करेगी, नदी रौद्र रूप धारण कर रही है और उसकी बहुत ठोस वजह है। बारिश तो सबको दिखाई दे रही है, लेकिन इसी के साथ साथ यह भी देखिए कि जिस तरह से इस विकास के नाम पर, बिजली के नाम पर, चार धाम यात्रा के नाम पर इन नदियों को गलत ढंग से बांध दिया गया है, उनके पाट को छोटा कर दिया गया है और पहाड़ को खोद दिया गया है। लगातार सुरंग पर सुरंग और विकास के नाम पर चौड़ी चौड़ी सड़कें बनाने की कोशिश की गई। उसने कितनी बड़ी तबाही को आज हमारे सामने खड़ा कर दिया है। ऐसा नहीं है कि हमें और आपको और हमारी सरकारों को पता नहीं था कि इतनी भीषण विभीषिका से वे खेल रहे हैं, आग से खेल रही थी ये सरकारें। और ऐसा नहीं कि इस पे लोग लिख नहीं रहे थे। देखिए डाउन टू अर्थ की यह रिपोर्ट बहुत अहम रिपोर्ट है। आज हम जुलाई में हैं और यह विभीषिका हम आप भारतीय नागरिक झेल रहे हैं। 3 अप्रैल को यह रिपोर्ट प्रकाशित हुई और इसमें विस्तार से बताया गया कि जो हिमालयन रीजन है, जो हिमालय का पूरा का पूरा क्षेत्र है, इसमें किस तरह से 81 बड़े लार्ज हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स लगाए गए, 21 पर काम चल रहा है और इसके अलावा 320, जी हाँ 320 पाइपलाइन में हैं। ये सिर्फ और सिर्फ हाइड्रो प्रोजेक्ट्स के बारे में बात है। यहां मैं जिक्र उन सड़कों का, उन विकास की परियोजनाओं का नहीं कर रही हूं जो इन तमाम इलाकों में अनवरत जारी हैं। और ये सब तब हो रहा है जब हम सब जानते हैं, हमारी सरकारें जानती हैं कि यह पूरा इलाका, यानी हिमालय का पूरा इलाका बेहद संवेदनशील है, चाहे भूकंप के लिहाज से देखिए या फिर लैंडस्लाइड्स के लिहाज से देखिए। इस पूरे इलाके में तमाम लोग इस बात की भविष्यवाणी करते रहे हैं, लगातार कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट तक का दरवाजा खटखटाया गया कि जिस तरह से विकास के नाम पर यह विनाश लीला चलाई जा रही है, इसका बहुत बड़ी कीमत हम सबको चुकानी पड़ेगी। आइए एक बार फिर देखिए जोशीमठ की ये दर्दनाक तस्वीरें। उत्तराखंड, जोशीमठ, यहां पर 800 से ज्यादा घर तबाही के कगार पर आ गए। जोशीमठ धंस रहा है। और देखिए यह विज्ञापन जिसमें छाए हैं मुख्यमंत्री धामी, साथ में है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और ये सब भूल गए कि जिस विकास की बात कर रहे हैं, जिस तपोवन विष्णुगढ़ ताप जल परियोजना की बात हो रही थी यहाँ पर, जिसका काम दरारों को आने के बाद रोका गया, उसकी वजह से कितना बड़ा ध्वंस हुआ। जोशीमठ धंस रहा है। लेकिन देखिए क्या मजाक है, यह मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री के साथ कभी आस्था की बात करते हैं, कभी विकास की बात करते हैं। जोशीमठ धंस रहा है, लेकिन चार धाम परियोजना का काम पूरी तरह से, पूरी तेजी से चलाने के लिए ये सरकारें दृढ़ प्रतिज्ञ हैं। 900 किलोमीटर लंबी सड़क बननी है जिसमें चार धाम जोड़े जाने हैं। और जिस तरह से सड़क कट रही है, जिस तरह से पहाड़ काटे जा रहे हैं, उससे कितने बड़े पैमाने पर लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं, ये इस इलाके का बच्चा बच्चा जानता है। और आज जब भीषण बारिश होती है, पहाड़ किस तरह से टूट टूट कर गिर रहा है, उत्तराखंड हो या हिमाचल प्रदेश, दोनों जगह ये जो परियोजनाओं का दबाव डाला गया है हिमालय पर, यह अपनी कीमत मांग रहा है हमसे, आपसे और यहां बसने वाले लोगों से। इसकी जवाबदेही किसकी? यहां कुछ तथ्यों पर ध्यान दीजिए। दुनिया की सबसे सघन आबादी वाला पर्वतीय क्षेत्र है दुनिया का हिमालय। और देखिए जिस तरह से लगातार एक साल के बाद दूसरे साल यहाँ पर बाढ़ आ रही है, यहाँ पर अलग अलग आपदाएं आ रही हैं, वे संदेश साफ दे रही हैं। 2012 में बाढ़ आई अस्सी गंगा नदी में, और अस्सी गंगा में जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बन रहा था वह ध्वस्त हो गया। 2013 में केदारनाथ में भीषण बाढ़ आई और इस पूरे इलाके में जितने प्रोजेक्ट्स चल रहे थे उनमें भीषण नुकसान हुआ। 200 से अधिक लोग मारे गए और तकरीबन 1500 करोड़ से अधिक रुपए का नुकसान हुआ। 19 दिसंबर 2022 में हिमाचल प्रदेश में भीषण लैंडस्लाइड हुआ और वहां पर जो Karcham Wangtoo hydro electric plant है उसको नुकसान हुआ।
हम सब जानते हैं इस पूरे इलाके में फ्लैश फ्लड्स यानी जो अचानक बाढ़ आ रही है उसके मामले जबरदस्त ढंग से बढ़ रहे हैं। चारधाम परियोजना आपके सामने है। ये सब कुछ जिस तेजी के साथ हो रहा है और जिस तरह से इसकी घोषणा खुद प्रधानमंत्री वहां के मुख्यमंत्री के साथ कर रहे हैं और एक सिरे से तमाम सवालों को, तमाम चिंताओं को दरकिनार कर रहे हैं। इस क्रम में देखिए ये तमाम वीडियो, ये जो कोलाज आपको दिखाई दे रहे हैं, ये जो तबाही आई है इस पूरे के पूरे इलाके में, इनका कनेक्शन जोड़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि पहाड़ हैं, नदियां हैं, तभी हम भी सुरक्षित हैं। यहां तबाही ऐसा नहीं कि सिर्फ पहाड़ में आई है और हम और आप जो दिल्ली और बाकी शहरों में रहते हैं वे बचे हुए हैं। हम सब देख रहे हैं कि बारिश भीषण हुई है, बारिश से तबाही भी जो हो रही है वो भीषण है। ये बात सच है कि बारिश ज्यादा है, जरूरत से ज्यादा है, लेकिन इसका जो एक बहुत सीधा कनेक्शन भ्रष्टाचार से है वह भी यह बारिश बेपर्दा कर देती है। और इसी क्रम में देखिए गुड़गांव का यह वीडियो, शायद सारे जागरूक प्रबुद्ध नागरिकों को इस तरह का वीडियो बनाना और देखना जरूरी है। इसमें यह महिला जो गुड़गांव में रहती हैं, भारत की नागरिक हैं, ये जो सवाल उठा रही हैं कि सवाल सिर्फ बारिश का नहीं है, सवाल भ्रष्टाचार का है। ये जो करोड़ों रुपए सड़कों पर खर्च होते हैं, ये जो करोड़ों रुपए डेवलपमेंट पे खर्च होते हैं, इनकी असलियत बारिश खोल देती है।
MCG spent 100 crores in 3 years to clean drains. That's 9 lakh rupees per day. But guess what? Drains don't lie.
योजनाओं में जो भ्रष्टाचार है इस पर सवाल और बातचीत बहुत कम है, जबकि जमीन पे जो लोग हैं वे जब देखते हैं कि एक हाईवे कुछ ही दिनों में ध्वस्त हुआ या गांव में, गांव देहात में जो सड़कें बन रही हैं उसे लोग जब हाथ से उखाड़ने लग जाते हैं, तब मामला बहुत खुलकर साफ हो जाता है कि ऊपर से लेकर नीचे तक जो भ्रष्टाचार की महिमा है उसे दरअसल इस तरह की बारिशें साफ कर देती हैं, बेनकाब कर देती हैं। एक और खबर जो बहुत दिलचस्प है और जिसमें बहुत ट्विस्ट और टर्न्स हैं, वो खबर है मध्य प्रदेश से, जहां के मुख्यमंत्री खुद को बुलडोजर मामा के तौर पर स्थापित करने के लिए होड़ ले रहे हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से। और वहां पर जब पेशाब कांड होता है, भाजपा से जुड़ा एक शख्स, उसका पुराना वीडियो सामने आता है कि वह एक आदिवासी व्यक्ति पर पेशाब कर रहा है। और इसके बाद जिस तरह का डैमेज कंट्रोल होता है, जिस तरह से मुख्यमंत्री जाते हैं और तकरीबन प्रधानमंत्री के पद चिन्हों पे चलते हुए, हम आपको याद दिला दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस तरह से 5 सफाई कर्मचारियों के भी पैर धोए थे, लेकिन यहां पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस गलती पर, जो गलती उनके एक कार्यकर्ता जिसे खुद वो डिसोन कर रहे हैं, कह रहे हैं कि वो भाजपा से नहीं है, लेकिन माफी मांगने के लिए इस आदिवासी का पैर धोते हैं। ये जो पूरा फोटो ऑप चल रहा है, जिसको लेकर पक्ष विपक्ष में माहौल बनाने की कोशिश है, उस क्रम में देखिए जो बुनियादी सवाल है वह गायब हो गया। बुनियादी सवाल यह कि एक आदिवासी, दलित और अल्पसंख्यकों के साथ इस देश में जो व्यवहार हो रहा है, उस व्यवहार के खिलाफ क्या कार्रवाई होनी चाहिए, देश का कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, देश के जो क्रिमिनल प्रोविजंस हैं वो क्या कहते हैं। और मामला सिर्फ मध्य प्रदेश का ही नहीं है। देखिए ये टमाटर, यह टमाटर जिस भी तरह से बेचने की कोशिश इस शख्स ने की, उसके इर्द गिर्द जिस तरह का माहौल बना, और आज की तारीख में इस शख्स के ऊपर ही एफआईआर है। वजह, यह संदेश देना चाह रहा था, और इसके पीछे समाजवादी पार्टी का भी एक कोई नेता बताया जा रहा है कि टमाटर इतने महंगे हो गए हैं कि अब बेचने के लिए बाउंसर की जरूरत है, जो कि हकीकत है। लेकिन देखिए जो एफआईआर होती है इस शख्स के खिलाफ, उस एफआईआर में इतने सीरियस गंभीर अपराध के प्रावधान किए गए हैं कि देखकर डर लगता है कि टमाटर की महंगाई पर अगर कोई शख्स व्यंग करना चाहे तो उसे क्या इतनी भारी कीमत चुकानी होगी। और मामला सिर्फ टमाटर का नहीं, यहां पर देखिए मणिपुर, मणिपुर जो 3 मई से लगातार जल रहा है, यहां पर फैक्ट फाइंडिंग टीम का नेतृत्व करती हैं एनी राजा, जो NFIW की राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। और उसके बाद देखिए कि किस तरह से इन 3 महिलाओं के खिलाफ इतने गंभीर मामलों में एफआईआर दर्ज होती है। वजह, सरकार को गवारा नहीं कि मणिपुर का सच बाकी जनता के सामने आए, बाकी देश के सामने आए। एक बात बहुत साफ है कि मौसम तो वाकई बिगड़ ही गया है। देश का मौसम बहुत गंभीर संकट से गुजर रहा है और सीट बेल्ट, लोकतंत्र की जो सीट बेल्ट है, उसे कस के पकड़ना ही होगा, नहीं तो कहीं नदियां रौद्र रूप धारण करेंगी और कहीं टमाटर और मणिपुर पर एफआईआर होगी। शुक्रिया।